बीमारियों के इलाज में होने वाले एक खर्च का बड़ा हिस्सा दवाईयों का होता है हमारी टीम की एक सदस्या ने आम तोर पर काम आने वाली कुछ दवाईयों का एक प्रिस्क्रिप्शन डॉक्टर से लिया फिर उन्होंने ये दवाईयां बाजार में एक केमिस्ट की दुकान से खरी दी और यही दवाईयां उन्होंने जेनरिक मेडिसिन्स की दुकान से भी ली दवाईयों की कीमत में जमीन आस्मान का फर्ट दिखाई दिया राजस्तान में कम कीमत में मिलने वाली इन जेनरिक दवाईयों की शुरुवात की चित्तौर के पूर्फ कलेक्टर दॉक्टर समिट शर्मालेग राजस्तान में मिलने जेनरिक दुकान में उस दुकान में जब गई तो उनको कम में मिली थीन सो में मिली ये कैसे मुम्किन है ठीक इसी समय प्रतिक्षन प्रतिपल एक ट्रेजडी हमारे चारों और खट रही है अर्थक्वेक किया कि सुनामी की बात करें उसमें जितने लोगों की जाने एक दिन में जाती है उससे ज़्यादा जाने प्रते दिन इस ट्रेजडी के वेसे जाती है वो क्या ट्रेजिडी है? वो ट्रेजिडी यह है साब कि जो दवाईयां की वास्विक कीमत है वो तो बहुत ही कम है पर जो दवाईयां हम जब बजार से खरीद के लाते हैं तो हमें वो पांच गुना, दस गुना, बीस गुना कई बार तो पचास कुना से भी ज़्यादा दामों पे हम उसको खरीदते हैं जैसे हम भारत में अगर देखें कि चालीस करोर से ज़्यादा लोग ऐसे हैं जो अपने लिए दो वक्त की रोटी नहीं जुटा पाते तो क्या वो तो दवा को खरीद सकते हैं बहुत सारे लोगों को इस वज़े से दवाई नहीं मिलते हैं यस डवल वहो कहता है कि स्वतनता के 65 वर्ष परश्चात आज भी 65 परसेंट आफ दे इंडियन पोपलेशन लेक्स रेगुलर एक्सेस तो इसेंशल मेडिसिन्स जो मेन मेन दवाई हैं जो आवशक दवाई हैं वो उन तक नहीं पहुंच पाती रखम के वज़े से मुझे बताइए कि यह जो जेनरिक मेडिसिन्स जो हम कहते हैं अब यह अग्रेजी का शब्द है जो हिंदी में कैसे समझाएं मैं अब को बहुत सरल भाशे में बताता हूं तो यह जैनरिक नाम जो जो मुल्द सॉल्ट है जुसके अंदर जो दवा है उसका नाम है केमिकल नाम है अब जैसे और उधारन अगर सरल करके बताएं इसको तो जैसे यह लड़की दुबली पतली से नजर आती है तो मैं अगर डॉक्टर हूं तो मैं इसको यह कहूं एक गलास दूद सुबह एक गलास शाम को पिया कर पर चिकित्सा के व्यवसाए में दुरभाग है लेना है कि नहीं लेना तो जो 30 रुपई की चीजे हो पांच investigator मिलती है तो अगर मैं डिबिडी सकी दवा ले रहा हूं और misin ब्रैंडिड ड़ा लेता हूं तो मुझे कितने की पडगी ऐसे fosse 1710 रुपए में वी एक जोनों गोलियों में कोई फरक नहीं किसी किसुन का प्रतिशत समान क्योंकि इसकी उत्पादन लागत ही इतनी है उसका मैनिफेच्चरिंग, पैकेजिंग, ट्रांसपोर्ट, डिटेल मार्जिंग, जो हैं जो हमारे जाता के सब मिला करके, उतने की ही पड़ती है 8800 में बेशती है और एक 6500 में बेशती है मतलब ये आपका ये कहना है कि आपके ये प्रयास से इतने कम में राजस्थान में पबलिक को, अवाम को ये दवाएं पुचा रहे हैं आप इस वक्त क्या बात है मेरा ये सवाल है कि डॉक्टर्स जो हैं इस अवे हमारे पर्ची पर जेनरिक नाम क्यों नहीं लिखके देते क्यों लिखते हैं वो ब्रैंड़िटे जब याने नहीं देंगे बार फिर नहीं नहीं सब जाने देंगे जब एक नयाना है मेडिकल प्रेक्टिशनर जब प्रेक्टिस शुरू करता है तो उसके पास जो company के जो medical representatives होते हैं sales बढ़ाने का उनका काम होता है marketing principle के साब sales agent होते है basically तिरो कहते हैं कि साब अब हमारी जो दवा है यही लिखना यह बहुत बहुत बहुतर दवा है इससे मरीज ठीक होगा और उनको डॉक्टर्स को लिखने के लिए उनको प्रेशराइज किया जाता है तो यह एक समें बहुत बड़ा कारण है जो दवा की कीमत को उसकी वास्तफिक कीमत से पांच दस गुना बीस गुना तक बढ़ा देता है यह बहुत बड़ा कारण है क्योंकि हमारे पास जब हम टेंडर करते हैं तो आपको कोई रिजिस्टेंस फेस करना पड़ा राजस्थान में? देखिये, जो प्रयास हम कर रहे हैं, यह बेसिकली धारा के विपरित बहने का एक प्रयास है. काफी threats भी हैं क्योंकि इसमें mafias भी हैं drug mafias जो operate करते हैं और हम हमेशा है बात कहते हैं कि हम सौ साल से भी पुरानी शोशन की विवस्ता को बदलना चाहते हैं पर हमेशा doctors को दोशी नहीं माना सारे doctors बुरे नहीं हैं 50-60% तो genuinely वो चाहेंगे कि गरीबों को कम कीमत पे दवा मिल जाएंगे और आज भी ऐसे doctors हैं जो अपने घर से सैंपल्स ला करके अपने जेब से पैसे निकालके मरीज का उलाज कराते हैं ऐसे doctors आज भी हैं बिल्कुल सही मैं इनको एक उधारन भी बताता हूं कि कैसे हमारे जो काम वाली थी उसका बच्चा था चोटा इंसिडेंटली हम को इस से में चुटी मनाने कोई बाहर गए जब हम लॉट कि आए दस बारा दिन बाद तो लक्षमी के साथ उसका चोटा जो बेटा था राजू वो भी उसके साथ आता था जब और मेरे बच्चें के साथ खेलता था मेरे बिटें के साथ खेलता था तो लक्षमी अकेली है राजू नहीं आया तो हमने पूछा कि क्या हुआ तो उसने बात बताई कि साथ वो उसको आप गए थे उल्टी दस हो गया था उल्टी दस की बिमारी के लिए जब दवा लेने गई तो केमिस्ट ने उसको कहा कि इसके तो चार सो रुपे लगेंगे तो उसने का साथ मैंने खूब मांगा मेरे पास चार सो रुपे मुझे नहीं थे और मेरा बच्चा रात को ही उसको दस तातरे वो खतम हो गया और मैं आपको यह कहना चाहता हूं कि वो जब दवा लिखी थी कि वास्ताव कीमर डेड़ दो रुपे ही है तो वो बच्ची की जान बच सकती थी पैंसट वर्ष के बाद भी अगर कुई बच्चा उल्टी दस्ते मर जाए तो मैं नहीं समझता इस से शर्मनाक बात को हम लोगों के लिए हो सकती है और सबसेड़ बात किसे आसानी से बदला जा सकता है हमें सबको एक समनवेत एक संगठित प्रयास करने की जरूत है तो कुछ भी नहीं है कोई नई फैक्टरी खोली नहीं कोई नई दवा नहीं बनानी ये सब जो गलत चल रहा है इसको रोकना ही तो है